आइए आज हम लोग EVs के दूसरा क्लास में महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पढ़ते हैं, जो Ctet exam 2022 JULY के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। आइए पढ़ते हैं। आत्रेयपुरम जिला कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। भारत के विभिन्न प्रांतों में आम पापड़ को अलग-अलग नाम से पहचाना और पुकारा जाता रहा है। hindi में आमवट, बंगाली में आमसोट्टो, असम में आमटा, तेलुगु में मामिडी तंद्रा, मराठी में अम्बावड़ी। स्वाद और पाचन के बारे में कुछ जानकारी ग्रहण करते हैं। हमारे पेट का तापमान 30 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। हमारे पेट में पाए जाने वाला रस अम्लीय होता है। सबसे ज़्यादा भारत में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन उड़ीसा के कालाहांडी जिले में होता है। अर्थात भारत के सबसे ज़्यादा जो चावल का उत्पादन होता है वो उड़ीसा के कालाहांडी जिले में होता है औसतन। उड़ीसा में इतने अधिक चावल उत्पादन के बावजूद भी वहाँ के बहुत से लोग गरीब हैं। मुस्लिम कपड़े को छानने में यूज़ करते हैं, प्रयोग में लाते हैं। कांच के जार या बोतल में अचार रखने से पहले अच्छी तरह से सुखाया जाता है ताकि उसमें कोई नमी ना रह जाए, वरना अचार खराब हो जाएगा। पिंचर प्लांट को नेपेंथिस भी कहते हैं, अर्थात पी, पिचर प्लांट का दूसरा नाम नेपेंथिस है। पिचर प्लांट एक विशेष प्रकार की गंध को छोड़कर कीड़ों को आकर्षित करता है और फिर उनका शिकार कर लेता है।
वेलक्रो का आविष्कार जॉर्ज दे मेस्त्रल ने 1948 में किया था। उनको यह विचार कांटों वाले बीज से आया था। अब ये क्वेश्चन उठता है कि वेलक्रो है क्या, तो वेलक्रो सैंडल में खुरदरा सा हिस्सा है जिसको पहनने के बाद चिपकाया जाता है। पौधे घूम नहीं सकते, एक बार वे एक ही जगह पर रहते हैं, परंतु उनकी बीज लंबी यात्रा करते हैं। पौधों के बीज कपड़ों में चिपक कर और पानी में बहकर भी यात्रा करते हैं। सोयाबीन की फली पकने पर फूट जाती है और उनमें सोयाबीन की बीज निकल आती है। हरी मिर्च, टमाटर और आलू दक्षिण अमेरिका से आया है। ये क्वेश्चन इस बार पूछा था Ctet का एग्जाम में। पत्ता गोभी और मटर यूरोप से आए हैं। कॉफ़ी, बीन्स और भिंडी अफ्रीका से आए हैं। अर्थात ये सब जो सब्जी का नाम लिए जा रहे हैं, ये सब्जी उस देश से सर्वप्रथम लाया गया था, तब उसके बाद हमारे देश में इस सब्जी का उत्पादन होने लगे। गड़ीसर झील राजस्थान के जैसलमेर में है। यहाँ उस घाट पर एक स्कूल हुआ करता था। जैसलमेर में नौ झीलें थी जो एक बड़ी झील से पानी बरसने पर भारी जाती थी, यानी भरी जाती थी। जैसलमेर में बहुत कम बारिश होती है, साल में एक या दो बार, और कभी-कभी तो साल में एक भी बार वर्षा नहीं होती है वहाँ। जैसलमेर में जब झीलें पानी से भर जाती थी तो लोग उत्सव मनाते थे और उनकी पूजा करते थे, जैसे उत्तराखंड में नई दुल्हन की पूजा होती है। आइए हम लोग कुएं और झीलों के सूखने का कारण को समझते हैं। पानी को मोटर से निकाला जा रहा है, जिससे ज़मीन का पानी कम होता जा रहा है। अब झीलें भी कम हो रही है, जहां पहले वर्षा का पानी इकट्ठा हो जाता था। पेड़ों के चारों तरफ और पार्कों में मिट्टी की मिट्टी को सीमेंट से ढक दिया जा रहा है, जिससे वर्षा का पानी ज़मीन में नहीं पहुंच पाता है। नेक्स्ट कारण, 1986 में जोधपुर और उसके आसपास बारिश ही नहीं हुई। फिर लोगों को ध्यान आया कि वहाँ एक पुराना कुआं या बावली है।
नेक्स्ट कारण, लोगों ने पैसे इकट्ठा किया और लगभग 200 ट्रक कूड़ा निकाला गया और लोगों को वहाँ पानी मिला। नेक्स्ट कारण, प्यासे जोधपुर को बावली से अर्थात कुआँ से पानी मिला। कुछ सालों बाद वहाँ अच्छी वर्षा हुई और बावली को लोग फिर भूल गए। नेक्स्ट कारण, अल बरूनी हजारों साल पहले उज्बेकिस्तान से भारत आया था। ये बहुत इम्पोर्टेंट फैक्ट है। अल बरूनी हजारों साल पहले उज्बेकिस्तान से भारत आया था। ये क्वेश्चन बन सकता है कि हजारों साल पहले उज्बेकिस्तान से भारत कौन आया था? Answer Al Biruni. Next question, Al Biruni ने भारत में आकर सभी चीज़ों को ध्यान से समझा और जाना कि यहाँ के लोग तालाब बनाने की कला जानते हैं और वह बड़े बड़े पत्थर और लोहे के चबूतरे झीलों के किनारे पर बनाते हैं। अल बरूनी ने सारी बात को विस्तृत रूप से लिखा। यह सारी बातें 1973 में मिली एक स्टाम्प पर लिखी थी, जो अल बरूनी के जन्म के एक हज़ार साल बाद मिला था। मृत सागर का पानी सबसे ज़्यादा खारा होता है। मृत सागर समुद्र तल से 418 मीटर नीचे दुनिया का सबसे निचला बिंदु कहा जाने वाला सागर है। इसे खारे पानी की सबसे निचली झील भी कहा जाता है। मृत सागर के एक लीटर पानी में 300 ग्राम तक नमक मिल सकता है। कितना इसमें नमकीन पाया जाता है, इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मृत सागर के पानी का घनत्व ज़्यादा होने के कारण लोग उसमें डूबते नहीं हैं और उसकी सतह पर तैरते रहते हैं, क्योंकि नमक ज़्यादा रहने के कारण इसका घनत्व बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसीलिए व्यक्ति इसमें डूबते नहीं हैं। 1930 में दांडी मार्च का आयोजन किया गया। यह आयोजन इसलिए था क्योंकि भारतीयों को समुद्र से नमक बनाने की इजाज़त नहीं थी। दांडी यात्रा अहमदाबाद से गुजरात के समुद्रों के किनारे तक चली। मलेरिया में बुखार कंपकपी और ठंड के साथ आता है, अर्थात ये लक्षण होता है मलेरिया का बुखार, कंपकपी और ठंड। मलेरिया की दवा सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है।
लोहा या आयरन हमें गुड़, आंवला और बहुत सी हरी पत्ते वाली सब्जियां से मिलता है। मक्खियों में कई तरह की बीमारियां होती है। एल्गी शैवाल एक तरह जलीय पौधा है जो बरसात के मौसम में होता है अर्थात उगता है। रोनाल्ड रॉस ने सबसे पहले बताया कि मलेरिया मच्छरों से फैलता है। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि सबसे पहले किसने बताया कि मलेरिया मच्छरों से फैलता है, तो आंसर होगा रोनाल्ड रॉस। मलेरिया एक कोशिका वाले पैरासाइटस, पैरासाइटस का मतलब परजीवी से होता है जिसे प्लाज्मोडियम कहते हैं। मलेरिया के परजीवी का वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर है जिसके पंख गहरे और धब्बेदार होते हैं। उम्मीद है कि Ctet के ये नोट्स आपको परीक्षा की तैयारी करने में उपयोगी साबित होंगे। आप लोगों को ये वीडियो यदि अच्छा लगा तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।